एस बी आई में स्वागत है। मैं राहुल आपकी क्या सहायता करता हूँ?
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के customer care से हम बात कैसे करेंगे, कौन सा उनका नंबर है और डायल करने के बाद कौन कौन सी बटन को हम दबाएंगे तो कॉल हमारी लग जाएगी, इसी के बारे में पूरे डिटेल से इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो होगी काफ़ी शानदार, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android Junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों आइए बताते हैं ना कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के customer care से आप कैसे बात कर पाएंगे। जैसा कि हाल ही में मैंने आपको सुनाया भी है। तो आपको सिंपल अपने मोबाइल फ़ोन के डायलर में जाना है और डायलर में जाने के बाद एक नंबर है, जैसा कि देख सकते हैं one eight double zero double one double two double one, इसी नंबर पे आपको कॉल लगा देना है। जैसे आप इस नंबर पे कॉल डायल करेंगे तो कॉल कुछ इस प्रकार से आती है।
दस अंक वाले मोबाइल नंबर से आपका स्वागत है। हिंदी में जारी रखने के लिए एक और अपनी भाषा बदलने के लिए शून्य दबाएं।
यहाँ पे हम एक प्रेस कर देंगे, ठीक है,
अपने A T M card, U P I, internet banking block करने के लिए शून्य दबाएं। खाते की शेष राशि प्राप्त करने और खाते के विवरण के लिए एक दबाएं। ए टी एम कार्ड और चेकबुक सेवाओं के लिए दो दबाएं। S B I YONO, internet banking और ब्याज प्रमाण पत्र के लिए तीन दबाएं। विभिन्न ऋणों, डिपॉजिट, शिकायतों और हर एस बी आई योनो की जानकारी के लिए एक दबाएं।
तीन दबा दीजिए, तीन दबा दीजिए,
इंटरनेट बैंकिंग संबंधी जानकारी के लिए दो दबाएं। टी डी एस और जमा ब्याज प्रमाण पत्र ईमेल के माध्यम से प्राप्त करने के लिए तीन दबाएं। होम लोन के ब्याज प्रमाण पत्र के लिए चार दबाएं। शिक्षा ऋण ब्याज प्रमाण पत्र के लिए पांच दबाएं। हमारे सलाहकार से बात करने के लिए नौ दबाएं।
नौ दबा दीजिए।
हम ग्राहक सेवा अधिकारी से संपर्क करा रहे हैं।
एस बी आई में स्वागत है। मैं राहुल आपकी क्या सहायता करता हूँ?
जी नमस्ते sir, hello sir, hello hello sir. दोस्तों कॉलिंग का मैंने पूरा प्रक्रिया बता दिया, किसी वजह से कॉल रिसीव हो गया था, हेलो ही बोले हैं, बट नेटवर्क की वजह से ना कॉल मतलब आवाज़ क्लियर नहीं जा रही थी, बट मैंने प्रोसेस टोटली आपको सिखाने का प्रयास किया। प्रोसेस बिल्कुल रियल है। जानकारी अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।